और हमारे बचने की गारंटी हमारे बच्चों के बचने की गारंटी है। ये बात अगर समझ में आती है तो मुंह खोलना सीखिए, सवाल करना सीखिए, चंदा बंद कीजिए, लोगों से कहिए कि रैली, ये जो तामझाम चल चल रहा है, ये अलग-अलग जो आप अपने आप अस्तित्व को बचा रहे हैं, इससे नहीं बचने वाले हम। हम तब बचेंगे जब संघ का अस्तित्व बचेगा। व्यक्ति के अस्तित्व बचने से हम नहीं बच रहे हैं। संघ का अस्तित्व आएगा, संघ का अस्तित्व बचेगा तो हम बचेंगे। यही प्रकृति में होता है कि जो लोग इकट्ठे रहते हैं वही बचते हैं। हजार बार बता रहे हैं, लाख बार बताएंगे, करोड़ बार बताएंगे, बार बार कहेंगे, क्योंकि हमें खुद को भी।
Sūrāmērayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
यहाँ 26 नवंबर आने वाली है, आज 21 नवंबर है, 4 दिन बाद 26 नवंबर आ जाएगी। 26 नवंबर को संविधान दिवस है। ये करीब 5-6 साल पहले हमने शुरू किया था इससे, इंडिया गेट से शुरू तो इसलिए किया था कि संविधान दिवस है, और उससे पहले ये जो बीजेपी गवर्नमेंट है उसने मनाया, पहली बार मनाया था। उसके बाद फिर हमने इसको पकड़ लिया, हमने मनाया, इसका खूब प्रचार प्रसार किया। तो 2-3 साल बाद दिल्ली और आसपास में खूब सारे कार्यक्रम लगे। पर फिर हमें समझ में आया कि गलती हो गई। गलती क्यों हो गई? गलती इसलिए हो गई कि 26 नवंबर को प्रमोट नहीं करना चाहिए था। 26 नवंबर को भी लोगों ने चंदे का धंधा बना लिया और उनको एक और काम मिल गया कि 26 नवंबर का कार्यक्रम लगाना है तो हमको दो चंदा। अभी बरेली में जो हमारे स्पोक हैं उनसे बातचीत हुई, उन्होंने बताया कि राष्ट्रीय बौद्ध महासभा वाले लोग अब बौद्ध का कार्यक्रम छोड़ के धरना प्रदर्शन कर रहे हैं 26 तारीख को जंतर मंतर पे। कुछ शोषित परिषद पता नहीं कुछ और भी जोड़ लिया साथ में, ताकि लोग ये ना कहें अरे आप तो बौद्ध का काम करते हो, बुद्ध का काम करते हो, तो ये धरना प्रदर्शन क्यों? तो कुछ और भी साथ जोड़ लिया। किसी ने कह दिया होगा कि भाई हम तो buddhist नहीं हैं तो हमारे लिए इसमें क्या है, तो उन्होंने जोड़ लिया होगा। अब 26 नवंबर को खाली राष्ट्रीय बौद्ध महासभा ही काम नहीं कर रही है, 26 नवंबर को बहुत सारे कार्यक्रम लग रहे हैं संविधान को बचाने के लिए, सब अलग-अलग, सब रैलियां, संविधान यात्रा सब अलग-अलग। तो राष्ट्रीय बौद्ध महासभा के लोग बरेली में पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, चंदा। कुछ संघियों के पास गए, संघियों से कहा कि आप चंदा दे दो। संघियों ने कहा हम चंदा ना देते हैं ना लेते हैं, हम तो भैया अपने खर्चे पे जाते हैं, अपने खर्चे पे आते हैं, तुम काहे चंदा ले रहे हो? तुम भी सब जिसको जाना है वहाँ रैली में जंतर मंतर पे आप अपने पैसा खर्च करके जाओ, पैसा खर्च करके लगाओ। लोगों के चंदे से बस खरीदोगे, उसमें पूड़ियाँ सिकवाओगे, उसमें पैसा का मौज उड़ाओगे, ये धंधा बंद करो। उनको बुरा लगा होगा, अच्छा लगा होगा, ये तो वो जाने। पर संघियों ने अच्छा काम किया, संघियों ने संविधान को बचाने का पहला कदम उठाया।
संविधान को बचाने का पहला कदम कैसे उठाया? क्योंकि कोई पूछता ही नहीं। अरे भाई, तुम यहाँ संविधान बचाओगे, वो दूसरा वाला संविधान बराबर में कहीं और बचाएगा, तीसरा वाला कोई और बचाएगा। तुम संविधान को बचा रहे हो या संविधान को कमजोर कर रहे हो? जो लोग हैं, क्या उनके पास में खबर नहीं जाती? क्या व्हाट्सएप नहीं है? क्या उनके पास सिस्टम नहीं है ये देखने का कि ये लोग टुकड़ों में टूट के संविधान को बचा रहे हैं, ये लोग टुकड़ों में टूट टूट के अलग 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 कार्यक्रम कर रहे हैं, <clears throat> इनके यहाँ अलग अलग चंदे इकट्ठे हो रहे हैं। एक मैं कहानी सुनता हूँ, इतिहास का इतना जानकार नहीं हूँ, पर यहाँ जो कोई मुग़ल आए थे और जब वो लड़ाई कर रहे थे तो रात को जब डेरे अपने अपने अलग अलग लगे हुए थे <coughs> तो उसमें जो मुग़ल था वो लड़ाकू, उसने पूछा कि भाई ये जो दुश्मन की फ़ौज है इसमें अलग अलग डेरे में अलग अलग आग क्यों जल रही है? तो मुखबर ने बताया कि जी इसमें अलग अलग जाति अलग अलग वर्ग के लोग हैं और ये आपस में एक दूसरे का पानी भी छुआ हुआ नहीं पीते, एक दूसरे को बहुत नीचा ऊंचा करते हैं, इसलिए इनके खाने अलग बनते हैं, इनका खाना सब अलग अलग बनता है। तो वो जो मुग़ल डाकू जो था वो बड़ा खुश हुआ, उसने कहा बेफिक्र हो जाओ, हम जीत गए। जिसकी सेना में ही टूट हो, जिसकी सेना ही लोग अलग अलग खाना बनाती हो, जिसकी सेना ही अलग अलग मत की हो, जिसकी सेना ही अलग अलग गुटों में बटी हुई हो, वो क्या लड़ेगी? तो ऐसा उदाहरण हमारे सारे के सारे जितने भी श्रमण लोग हैं, संगठन वाले रोज देते हैं, पर खुद को नहीं देखते। अरे जिसके संविधान बचाने वाले अलग अलग हैं, जिसके संविधान के कार्यक्रम अलग अलग हैं, जो अलग अलग चंदा इकट्ठा कर रहे हैं और जो एक दूसरे से बात भी ना करते हों, जो आपस में बैठते भी ना हों, जो एक साथ इकट्ठा होने की सोच ना रखते हों, जिनको इकट्ठा होने के नाम से पसीना आता हो, जिनको इकट्ठा होने के लिए कह दो तो वो खुद ब्लेम लगाते हों कि ये तो आरएसएस का एजेंडा है, ये तो बीजेपी का एजेंडा है, ये तो दुश्मन का एजेंडा है, ये तो तोड़ने आए फोड़ने आए हैं। जो यहाँ बात सुनने को तैयार ना हो उन्हें कौन बचाएगा और उनके संविधान को कौन बचाएगा? भाई इतनी भी अकल नहीं है। पर धन्य वो लोग हैं जो चंदा इकट्ठा करते हैं बसों के लिए। धंधा है, चंदा जो इकट्ठा करा धंधा है। बीस हज़ार की बस होती है और वो एक ही आदमी से बीस हज़ार रुपये ले लेते हैं। कहते हैं जी बस जानी है चार। मैंने अपनी आंखों से देखा है, सुना है, लोगों को करते हुए देखा है। मैंने कभी बस के लिए चंदा इकट्ठा नहीं किया, पर मैं सरकारी कर्मचारी को परिसंघ में रहा जहाँ हर साल रैली लगाने की बीमारी है। हर साल यहाँ रामलीला मैदान के अंदर लोग रैली निकालते हैं, रैलियों का धंधा है। इसलिए मुझे पता है कि जब रैली में निकलते हैं तो वहाँ के जो नेता और कार्यकर्ता खुश हो जाते हैं, उनको काम चाहिए। दिल्ली वाले उनको काम देते हैं, मुंबई वाले उनको काम देते हैं, नागपुर वाले उनको काम देते हैं। मोस्टली काम दिल्ली में मिलता है। हर हफ्ते यहाँ रैली लगती है, हर हफ्ते यहाँ रैला होता है। हर हफ्ते जो जो सीधे साधे लोग हैं गाँव के, वो ये सोच के कि दिल्ली होगी तो कुछ हमारा बेड़ा पार हो जाएगा और यहाँ नेता को कुत्ता नहीं पूछता। ये सब आपस में ही एक दूसरे की बोटी नोचते रहते हैं। ये हकीकत बता रहा हूँ आपको, किसी के पास यहाँ कुछ नहीं है।
पर चंदा इकट्ठा हो जाता है। लोग कहते हैं बसों में घूमना, तो फोकट में बस घूमने वाले मिल जाते हैं कि चलो रोटी भी मिलेगी, घूमने मिलेगा। और जो चंदे के लिए पैसा इकट्ठा करते हैं वो एक बस की बजाय पांच बस का इकट्ठा कर लेते हैं, चार बस का जेब में रख रख लेते हैं। सबका हिसाब है, गारंटेड है, सबका है और गारंटेड है, बता दूं, क्योंकि चंदा देने वाले जो लोग हैं वो हिसाब नहीं मांग सकते। ईमानदार आदमी के पास चंदा है नहीं और बेईमान हिसाब पूछता नहीं। जिसका नंबर दो का पैसा आता है वो भीख सी समझ के दे देता है, वो कभी हिसाब नहीं मांगता, वो देता है। और जिसके पास चंदा देने के लिए पचास सौ रुपये है वो जाता ही नहीं, वो कहता है जी हमारे पास पैसे नहीं है। ये रियलिटी है। इसलिए जो संविधान के बचाने वाले हैं वो तो बचना नहीं है, पर जो संविधान के विरोधी लोग हैं वो बेफिक्र रहते हैं, कुछ नहीं होने वाला। तो हम बहुत पछताए, एक काम और मिल गया लोगों को, 26 नवंबर चंदा इकट्ठा करने का काम। उससे भी बड़ा काम ये मिल गया कि संविधान को बचाने की रैलियां हो रही हैं, ये और एक झगड़ा हो गया। आजकल संविधान बचाने का काम सबसे टॉप पर चल रहा है, वो चंदे का काम इकट्ठा करने का लगातार चल रहा है। तो क्या होता है यहाँ की रैलियों में, जो राष्ट्रीय बौद्ध महासभा रैली कर रही है, उनके दो तीन लोगों से हमने बार बार कहा आओ आगे बैठते हैं, बात करते हैं, आओ बैठते हैं। उन्होंने कहा जी जो समण संघ के नियम है हम उसी नियम पर चलते हैं। तो हमने कहा फिर दिक्कत क्या है, अगर जो समण संघ के नियम है वही नियम है तो आओ समण संघ को ले जाओ। फिर समण संघ पानी और पानी दो जगह रखा हुआ है, दोनों के नियम सेम है, दो गिलास में पानी है तो आप इकट्ठा करके दो गिलास का पानी लोटे में डाल लेते हैं, जग में डाल लेते हैं, बड़ा हो जाएगा। सारे अपने अपने पानी ले आओ तो समुद्र बन जाएगा, फिर दिक्कत क्या है। पर ऐसा है नहीं, ऐसा इसलिए नहीं है कि लोग कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। जिसका मन सच्चा होगा वो तुरंत विलय कर लेगा, आ जाएगा। तो क्या होता है रैली में, जंतर मंतर की रैली आपको बताता हूँ, यह हर हफ्ते लगती है। बल्कि एक बार तो बड़ा कमाल हुआ कि रोहित वेमुला एक्सपायर हुए और रोहित वेमुला के विरोध में चार bamcef एक ही दिन धरना प्रदर्शन, सबके पास दस दस बारह बारह आदमी और चार कोनों में बैठे हुए झंडा लेके, बाबा साहब का फोटो लेके और रोहित वेमुला का फोटो लेके, और मैं देखने आया तो मैंने अपना माथा पीट लिया, इनका क्या होगा जो अपने किसी समण की मौत पर भी नहीं इकट्ठे हो सकते, इनको अपने झंडे बैनर और अपने संगठन किसी की मौत से प्यारे तो प्रदर्शन ही ना करते ज़्यादा अच्छा था। खराब प्रदर्शन आपके मरने की गारंटी है और अच्छा प्रदर्शन आपके जीने की गारंटी है। तो खराब प्रदर्शन कभी करना नहीं चाहिए, पर किया उन लोगों ने। वैसे ही खराब प्रदर्शन 26 नवंबर को पूरे देश में होगा और इसकी तैयारियां चल रही हैं। लोग सोच रहे हैं कि संविधान बच जाएगा, संविधान और मरेगा और लोगों को पता चलेगा कि टुकड़ों में टूटे हुए हैं, इसलिए ये बचेंगे नहीं। तो जंतर मंतर पे सिर्फ 200, 100, 150 आदमी आ जाए बस, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो नीचे बैठते हैं सब, कोई कोई कुर्सी मंगा लेता है। टेंट वाले फिक्स हैं, चार पाँच मेज लगती हैं, एक पीछे बैनर लगता है दो बल्लियों में टांग के, एक माइक लगता है। वो जो जगह है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने निश्चित की हुई है कि यहाँ कोई भी धरना प्रदर्शन कर सकता है। इसलिए यहाँ जो पार्लियामेंट स्ट्रीट का थाना है उस पर सिर्फ एक अर्जी देनी होती है, कोई भी संगठन का नाम लिख के कि जी हमारा ये संगठन है और हम इस मुद्दे पर यहाँ शांतिपूर्वक प्रदर्शन करेंगे। शांतिपूर्वक होता है, बाकी वहाँ पुलिस रहती है, कोई अशांति फैलाए तो पुलिस है। यहाँ दो मिनट में बस आ जाती है और भर भरा के ले जाते हैं और दो तीन घंटे थाने बैठाते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं। तो उनको बताया जाता है कि ठीक है, क्या है बताओ, प्रदर्शन है, धरना है या रैली निकाल के और प्रदर्शन करोगे आगे तक। तो जो लोग ये कहते हैं जी हम तो सिर्फ भाषण करेंगे बैठेंगे, तो कहते हैं ठीक है। उनके दो चार लोगों का वहाँ इंटेलिजेंस जो होता है वो नाम पता लेके उनसे पूछता रहता है तुम्हारी क्या पोजीशन है क्या नहीं है। बड़ी शांति से काम चलता है। पुलिस क्या है कौन बोले, और पुलिस भी यहाँ रेज की होती है, दिल्ली पुलिस तो सुनती नहीं किसी की। दूसरा, अगर आपने रैली निकालनी है तो उनको सिर्फ जंतर मंतर से लेके और 15 20 30 मीटर तक का एक रोड होती है जो पार्लियामेंट स्ट्रीट है, जो आगे पार्लियामेंट को जाती है, वहाँ थाना है, उससे पहले डबल बैरिकेटिंग लगाते हैं। वो पूछ लेते हैं कितने लोग आपके आ रहे हैं कितने नहीं आ रहे। अगर ज़्यादा आए तो आपको जवाब देना पड़ेगा, ज़्यादा कैसे आया आपने बताया नहीं, और कम आए तो कोई बात नहीं। पर हमेशा पुलिस वहाँ बहुत होती है, आपके 100 लोग होंगे तो वहाँ 300 पुलिस वाले मिल जाएंगे आपको, तो आपका वैसे ही मामला जम जाता है। तो वहाँ तय हो जाता है कि भाई पहला बैरिकेटिंग है, आप शोर शराबा मचा सकते हैं, पर दूसरे पे छूना मत, दूसरे पे छूओगे तो उठा के बंद कर देंगे और ज़्यादा कहो तो कुटाई कर देंगे। वहाँ पानी की बौछार डालने का भी उनके पास में मशीन होती है जिसको वज्रयान बोलते हैं, जो पानी का पंप फुहारा फेंकता है, बहुत तेज़ पानी आता है, उसमें आदमी घायल भी हो सकता है, आँख नाक कान भी फूट सकती है, बहुत हैवी पानी आता है। तो सर्दी में तो वैसे भी दिक्कत होती है। तो वो लोग जो भाषण दे के अगर रैली वैली निकालना चाहते तो वहाँ तक आते हैं, और आने के बाद में वो वहाँ हल्ला वल्ला मचाते हैं, दस पाँच मिनट फोटो वोटो खिंचवाते हैं वहाँ पे। फिर वो मीडिया वीडिया हमेशा रहता है वहाँ, जितने भी मीडिया वाले हैं वो कुछ ना कुछ बाइट लेते रहते हैं, उनका धंधा है। क्योंकि कोई ना कोई गवर्नमेंट के खिलाफ, गवर्नमेंट किसी आदमी के खिलाफ कुछ उग्र बोल देता है तो उनकी लाख दो लाख वीडियो चल जाती है, तो तीन चार हज़ार रुपये उनके वीडियो वीडियो से बन जाते हैं। ये काम वहाँ चलता रहता है और वहाँ सभी का धरना प्रदर्शन लगता है। ऐसा नहीं है कि खाली समणों का है, वहाँ कोई कोई भी लगा लगा सकता है। वहाँ बहुत सारे लोग लगातार कई कई महीने से भूखे बैठे भी रहते हैं। तो वहाँ कोई परिणाम नहीं आता। वो एक मेमोरेंडम लेता है, वहाँ पुलिस वाला होता है, उसकी ड्यूटी लगी हुई है, वो जीप में बैठा के आपको ले ले जाएगा पीएमओ हाउस, बाहर छोड़ देता है, कहता है जी उस गेट में जाओ और जाके दिया आओ। लोगों को लगता है कि हमारी प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात होगी, वहाँ कोई सुनने वाला नहीं। वहाँ पूछते हैं जी यहाँ, क्योंकि अकेले उठा के ले जाते हैं, तो वहाँ पूछते हैं जी क्या करना है, कागज़ देने आए तो कह रहे हैं यहाँ दे दो खिड़की में। वो खिड़की में दो कागज़ देते हैं, एक पर ठप्पा लगा के देता है, पुलिस वाले वापस ला के कह देते हैं जाओ तुम्हारा धरना प्रदर्शन पूरा हो गया, बस।
आज तक भी जितने धरने प्रदर्शन हुए हैं किसी की नहीं सुनी, किसी का कोई समाधान नहीं है। सरकार को पता है ये एक आध दो चार घंटे चिल्लाएँगे चिल्लाएँगे उसके बाद चले जाएँगे, काम खत्म। यहाँ वैसे भी कुछ रुकने रुकाने की जगह तो है नहीं। तो होता क्या है कि पब्लिक को कुछ नहीं मिलता, जो लोग हैं उनको कुछ नहीं मिला। आज तक भी किसी धरने प्रदर्शन से कहीं कुछ नहीं हुआ। इसलिए आप अगर ध्यान से देखोगे और जानोगे तो जो कामयाब लोग हैं, जो संघ वाले लोग हैं, वो तो धरना प्रदर्शन ही नहीं करते, वो तो कभी आते नहीं, उनको जरूरत ही नहीं है, उनकी तो सारी चीज़ें उनके घर पहुंच जाती हैं। ये जो अलग-अलग बिखरे हुए लोग हैं, ये अपने संगठन के अस्तित्व को बचाने के लिए, हमारे और आपके अस्तित्व को बचाने के लिए नहीं, अपने संगठन के अस्तित्व को बचाने के लिए, अपने चंदा इकट्ठा करने की रोजी रोटी को बचाने के लिए, अपना कहीं टिकट विकट सेट करने के लिए, किसी पार्टी की निगाह में आके कुछ ऊंचा ऊंचा बनने के लिए साल में कम से कम एक उनकी एक्सरसाइज है। एक, या तो वो रैली निकालेंगे या मार्च निकालेंगे या वो धरना करेंगे या प्रदर्शन करेंगे या कोई संगोष्ठी करेंगे या और कुछ नहीं होगा तो उनका स्थापना दिवस मनाएंगे और इस बहाने वो अच्छा पैसा इकट्ठा कर लेते हैं और वाहवाही हो जाती है और उनको तीन सौ चौंसठ दिन बहुत अच्छी नींद आती है। आप अगर हिसाब लगाएंगे और जानेंगे तो ये लोग साल में एक ही बार आते हैं। आप सबका कैलेंडर दे देख लीजिए और अगर कैलेंडर नहीं है तो पूछना शुरू करिए, भाई पिछली बार आपने कब किया, कैसे किया, क्या किया। साल दर साल का है। जैसे अभी दिसंबर आ रहा है तो दिसंबर में जितने भी जो संगठन अपने आप को पहले कहते थे नॉन एजिटेशनल, नॉन रिलीजियस और नॉन पॉलिटिकल, वो सारे सारे bamcef के टुकड़े आज की डेट में वो रिलीजियस भी हैं, वो पॉलिटिकल भी हैं और वो एजिटेशनल भी हैं, यानी सब विंग उनके पास में है। कोई ग्राहक बाहर नहीं जा जाने देते, वो वो सबको कहते हैं तेरे को धर्म चाहिए तो आजा, तेरे को प्रदर्शन करना तो आजा, तेरे को नेता बनना तो आजा। वो किसी ग्राहक को बाहर नहीं जाने देते। अलग अलग उनके टुकड़े हैं पर सब ब्रांच है, सब माल उनके पास मिलता है। तो दिसंबर में उनका भी खूब काम चलता है। ये अगस्त से उनका शुरू हो जाता है। अगस्त में वो जगह तय कर लेते हैं कि इस साल कहाँ इकट्ठे होंगे दिसंबर में, और ये चौंतीस पैंतीस छत्तीस साल से चल रहा है, अड़तीस साल से चल रहा है। साहब Kanshiram ने स्टार्ट किया था इसलिए कि सरकारी कर्मचारियों को पाँच दिन की छुट्टी रहती है, दिसंबर में उनकी छुट्टियां होती हैं, बच्चे आ जाएंगे, लोग आ जाएंगे, तो पाँच चार पाँच दिन का कैडर लगा लगाएंगे। बहुत अच्छा सोच के किया उन्होंने, पर ये परंपरा बन गई और ये धंधा बन गया और कैडर पे कैडर लगते जा रहे हैं और अलग-अलग लगते जा रहे हैं और सारे कैडर अलग-अलग बोलते हैं और इनका कोई सिस्टम नहीं, और खूब पैसा खर्च होता है, करोड़ों रुपए। आने वाला चंदा भी देता है, जो नहीं आते उनसे चंदा इकट्ठा करता है और बीस बीस तीस तीस लाख का टेंट का खर्चा होता है, खाने का अलग अलग होता है और लोगों के आने जाने का अलग होता है, कई करोड़ का खर्चा हो जाता है, पर मिलता क्या है? वो कहते हैं हम जागृति फैला रहे हैं। थोड़ी जागृति तो है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि नकार नहीं सकते, क्योंकि लोगों को सुनने का, देखने का, जानने का, समझने का मौका मिलता है, जानकारी मिलती है, पर नुकसान बहुत ज़्यादा है।
जागृति इसलिए है क्योंकि लोगों को ये पता चल गया कि हम क्या हैं, क्या नहीं हैं। पर नुकसान क्या है? नुकसान ये है कि दुश्मन दुश्मन करते करते तो दुश्मन बहुत बड़ा हो गया, जाग गया और वो मालिक बन गया। और आपने सबको ये बता दिया कि आपके बहुत सारे टुकड़े हैं, और आपने सबको ये बता दिया कि आपका तो कोई सेंट्रलाइज सिस्टम ही नहीं है, और आपने सबको ये बता दिया कि आप तो एक साथ बैठ के चाय भी नहीं पीते, और आपने सबको ये बता दिया कि आपकी तो इतनी लड़ाइयाँ हो रही हैं कि आपने एक दूसरे के खाते बंद करा रखे हैं, और आपने सबको ये बता दिया कि इतने कट्टर दुश्मन हैं कि मिलने की बात भी कभी नहीं करते, एक साथ बैठने की बात भी नहीं करते। ये जो नुकसान हुआ है, इस नुकसान के कारण सारे अधिकार गए, क्योंकि अधिकार खींचने वाला जो अधिकार लेता है, पहले वो सुनिश्चित कर लेता है, पहले वो ये सर्टेनिटी कर लेता है, ये देख लेता है कि अगर मैं इनका कोई नुकसान करूँगा तो कहीं मेरा नुकसान तो नहीं होगा, कहीं ये लोग इकट्ठे तो नहीं हैं। तो जब वो ये जान लेता है तब आपका अधिकार खींचता है। कई बार वो फेल हो जाता है, जैसे एट्रोसिटीज एक्ट में फेल हो गया। एट्रोसिटीज एक्ट में उसने जो आपका अधिकार खींचा तो नेता वेता तो कोई आया नहीं, और ना ही कोई जो कोई बड़ा आदमी हुआ आया, पर लोग आ गए। तो पता चल गया अधिकार खींचने वाले को, यहाँ हाथ नहीं डालना है भाई, यहाँ हाथ डालेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। वैसे ही उनको ये पता है कि भाई बाबा साहब पे हाथ नहीं डालना है, इसलिए बाबा साहब को सारे नमन करते हैं, क्योंकि बाबा साहब का कद बहुत बड़ा है, तो वहाँ हाथ नहीं डालते। ऐसे ही उनको ये पता है कि ये जो लोग हैं ये किसी भी हालत में इकट्ठे हो जाते हैं अगर आप इनकी किसी बेसिक चीज़ को छेड़ दो, जैसे आरक्षण। अगर आरक्षण को आपने छेड़ा तो ये लोग इकट्ठे हो जाते हैं। तो उन्होंने आरक्षण को इनडायरेक्ट ख़त्म कर दिया, डायरेक्ट नहीं किया, क्योंकि जब आरक्षण के खिलाफ में पाँच ओ एम आए थे तो पाँच ओ एम आने पे सारे सरकारी कर्मचारी रामलीला मैदान में तीन साल लगातार आए थे। उससे पता चल गया कि ये इकट्ठे हो जाते हैं और ये इकट्ठे होते हैं, तो उनमें से तीन ओ एम वापस हुए, पर वो कानून में नहीं बदले, उनमें से आधे अधूरे ही लागू हुए, कुछ कहीं हुए कहीं नहीं हुए। तो तब उनको पता चला, तो उन्होंने आरक्षण देने वाली एजेंसियां ही खत्म कर दी। ना रहेंगी एजेंसियां, ना रहेंगी नौकरियां, ना रहेंगे डिपार्टमेंट, ना रहेगा आरक्षण। तो उनको पता चल जाता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। पर हमारे लोगों को पता नहीं चलता। हमारे लोग तो हर चीज़ में साधु संत हैं, बहुत सारे bamcef हैं, बहुत बढ़िया, बहुत सारे टुकड़े हैं, बहुत बढ़िया, बहुत सारा अलग अलग काम चल रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत सारा नेता है, बहुत बढ़िया, हमको नेता चाहिए, बहुत बढ़िया, अधिकार चले गए कोई चिंता नहीं, हम मर रहे हैं कोई चिंता नहीं, हमारा प्रदर्शन खराब है कोई कोई चिंता नहीं। ये बातें हमें परेशान करती हैं, ये बातें हमें ख़त्म कर रही हैं, पर लोग मानने को तैयार नहीं हैं। लोग मानने को इसलिए तैयार नहीं हैं, दो किताब पढ़ लेता है बाबा साहब की, कहीं दो भाषण सुन लेता है और रात भर सपना लगाता है कि अब मैं करूंगा। दिक्कत क्या आ रही है कि दो चार पांच लोगों के पास जाता है तो अगर पाँच लोगों के पास गया तो दो लोग चंदा दे ही देते हैं। बस वहाँ हमारी दिक्कत आती है। इस चंदे के धंधे ने हमारा पूरा बेड़ा गर्क कर दिया और हमको यहाँ ला के छोड़ दिया है कि अब हम कुछ साल बाद चंदा देने लायक बचेंगे नहीं। पर हमको हमको समझ में नहीं आ रही बात। किसी को शराबी को ये समझ में नहीं आता कि शराब पीते पीते उसके लीवर फेल हो गए, कोई मानने को तैयार नहीं है। जब तक मर नहीं जाता सड़ सड़ के, जब तक यकीन नहीं करता, और जब मर जाता है एक आध महीने के अंदर तब कहता है बहुत बड़ी गलती होगी, मैंने शराब पी। वही हालत हमारी चल रही है। चंदा दिए जा रहे हैं, चंदा दिए जा रहे हैं, सपोर्ट किए जा रहे हैं, रैली में आए जा रहे हैं, पूछ नहीं रहे किसी भी। अरे कितनी रैली में बुलाओगे भाई, कितनी, कितने संविधान बचाने की यात्रा में बुलाओगे, कितनी यात्रा निकालोगे? कोई भिक्खुओं से नहीं पूछता अरे भैया तुम कितने कठिन चीवर मनाओगे, तुम कितने जगह अलग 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 लगाओगे, तुम एक क्यों नहीं हो जाते। अभी एक खबर आई कि आज़ाद समाज पार्टी का जो लड़का है उसके किसी मध्य प्रदेश के आदमी ने कुछ पैसा वैसा ले लिया, गाड़ी वाड़ी ले ली, तो उसका लेटर आया कि उसने सारी की सारी मध्य प्रदेश की जितनी आज़ाद समाजवाद पार्टी की इकाइयाँ थी वो भंग कर दी, चुनाव हो रहा है वहाँ पे। अरे भैया जब तुम्हारे पास सिस्टम नहीं है, जब तुम्हारे लोग बिक जाते हैं, जब तुम्हें ये नहीं पता कि तुम्हारा आदमी क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, समाज को कैसे बचाओगे, क्या गारंटी है? पर कोई समझने को तैयार नहीं है, कोई पूछता भी नहीं। सबसे बड़ी बात यह है कि लोग रुपया दे देते हैं, चंदा दे देते हैं, आगे खड़े हो जाते हैं, पर पूछते नहीं। कह रहे सब ठीक है जो चल रहा है, सब ठीक है जो चल रहा है। अरे भाई पूछने की आदत डालो, अगर पूछने की आदत नहीं डालोगे तो दिक्कत हो जाएगी। जैसे मैंने उस कार्यक्रम में पूछा भाई कौन चला रहा है, कौन इसके पीछे है, क्या है क्या नहीं, तो ताज्जुब की बात है कि डेढ़ घंटे आपने बैठाया और आप बता नहीं रहे हो कि आप कौन हो, क्या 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 करने वाले हो, आपका आइडेंटिटी क्या है, आपका पता क्या है, हम बात किससे कर रहे हैं, कौन है क्या नहीं है। ये कितनी बड़ी मूर्खता है कि बयालीस आदमी वहाँ सुन रहे हैं और बयालीस के बयालीस आदमी में से कोई बोल पूछने को तैयार नहीं है। हो सकता है उनको पहले पता हो, पर मुझे तो बताना चाहिए, अगर मैं नया था तो या दो चार नए और भी होंगे तो उनको पूछना चाहिए। तो पूछता ही नहीं कोई। लोगों को इस बात की आदत ही नहीं है कि जवाब देना है। इसलिए आप किसी भी मीटिंग में किसी से खड़े होकर पूछ लीजिए, भाई ये क्या बकवास करी तुमने, ये क्या है ये क्या नहीं है। आपको मीटिंग से गेट आउट कर देंगे, आपको भगा देंगे। वो कहेंगे तुम्हारे बाप की मीटिंग है या जहां तुम पूछ रहे हो, ये हमारी मीटिंग है। ऐसे बोलते हैं लोग, ये हमारी मीटिंग है, गेट आउट, उठा के फेंक दो उसको बाहर। तो सामाजिक मीटिंग उनकी हो जाती है, हमको समझ में नहीं आता। अरे भाई सामाजिक मीटिंग अगर समाज की है, अब जैसे ये पोर्टल है, इस पोर्टल पे कुछ भी पूछो आप, कुछ भी, मीटिंग के अंदर भी हमारी मीटिंग जो होती है, अभी जैसे बिजनौर की मीटिंग हुई, बहुत बढ़िया मीटिंग हुई, बहुत बढ़िया, एक क्लास बुद्धिजीवी आए, उनसे कहा भाई खूब तर्क वितर्क करना है, और वहाँ कंसेप्ट भी तर्क वितर्क के ऊपर दिया गया था कि अगर तर्क वितर्क नहीं करोगे तो ख़त्म हो जाओगे, और खूब बताया, और सेकंड लेवल का उनको कंसेप्ट दिया।
पर अच्छी बात यह रही कि वो इतने पके हुए लोग थे, दो या तीन सवाल आए। मुझे ताज्जुब हुआ कि इतनी शांति से उन्होंने सुना, इतनी सारी बातें सुनी, तो मैंने उनसे पूछा वेद प्रकाश सर से कि इनमें जो लोग थे कुछ कच्चे थे या सारे समझदार थे? तो उन्होंने कहा कि नहीं, पके हुए लोग आए सारे के सारे, और सारे पके हुए लोग आए हैं, सब समझते हैं, कंसेप्ट पहले भी दिए जा चुके हैं, हम भी उनको बता रहे हैं, उनके सवाल लगभग ख़त्म हो गए हैं, इसलिए वो रुके हुए हैं। पर वो देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कि आगे क्या स्टेप है, जो बात संघ कहता है उस पर सारे संगी चलते हैं या नहीं चलते। ये तो और अच्छी बात है, देखो परखो जानो तब इसमें काम करो, तो कम से कम भागोगे नहीं। अगर शुरू शुरू में ही आगे नेता बनने के लिए यहाँ कुछ है नहीं तो भाग जाओगे, तो उससे संघ का भी नुकसान होता है और आपका भी होता है। तो सवाल पे सवाल करें, सवाल पे सवाल करें। अगर सवाल नहीं कर सकते हैं तो कोई भी आपको मूर्ख बना सकता है। फिर आप मूर्ख बनने के लिए तैयार हो जाइए। फिर मूर्ख बनाने वाले का कोई दोष नहीं है, दोष तो मूर्ख बनने वाले का है। हमारे सोसाइटी के अंदर, हमारे श्रमणों के अंदर यही दिक्कत आ रही है कि हम बुरा नहीं बनना चाहते। उस लेडी ने मुझे कह दिया आपको नहीं पसंद आ रहा तो आप छोड़ के चले जाओ, तीन चार बार कहा। मैंने उसको डांट के कहा अरे भाई इसका क्या मतलब है, कोई कहता नहीं इस बात को। किसी ने कह दिया कि जी छोड़ के चले जाओ, लोग छोड़ छोड़ के चले जाते हैं। अरे तुम्हारे पिताजी का यहाँ सम्मेलन लगा हुआ है क्या? अपने घर में लगाओ। अगर पोर्टल पे लगाओगे, सोसाइटी में लगाओगे, घर पे लगाओगे या कहीं पब्लिक को बुलाओगे तो आपका कुछ नहीं है उसमें, आप उसमें सिर्फ एक भागीदार हो। यहाँ जूम पोर्टल खुलता है तो जूम पोर्टल पब्लिक का है। एक बार राजस्थान के लोगों के साथ में जब पुराने लोग थे जो चले गए टूट के, जिसमें नत्थी सिंह भी थे और एक लड़का और था जो नत्थी सिंह के साथ में काम करता है, तो राजस्थान की यहाँ मीटिंग चल रही थी। उस राजस्थान की मीटिंग में आठ लोग जो थे वो नए आए, उस दिन पोर्टल पे आए, जिसमें हिनुनिया जी भी थे। अब हिनुनिया जी मेरे मित्र हैं, वो भी राजस्थान के हैं। तो उन्होंने कहा जी आठ लोगों का इंट्रोडक्शन कराना है, तो मैंने कहा भाई आप ही करा देना इंट्रोडक्शन, वहाँ कौन कराएगा, तब तक एंकरिंग सिस्टम नहीं था हमारे यहाँ। तो उन्होंने, हमने कहा भाई अब मीटिंग को ये ये चलाएंगे और आपने आठ लोगों का ये परिचय खुद कराएंगे। भाई वो दो लोग नाराज़ हो गए और वो कहने लगे जी अजी ऐसे कैसे हो जाएगा। मैंने कहा भाई कमाल की बात है, तुमने तो पोर्टल अपने पिताजी का कर लिया, अरे राजस्थान के ही लोग हैं, तुम्हारे राजस्थान के रहने वाले हैं, पोर्टल पर उनका भी उनका बराबर का हिस्सा है, वो भी एंकरिंग कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं, यहाँ कोई किसी की रजिस्ट्री थोड़ी है। बार बार तो बताते हैं कि संघ सबका होता है, तो कायदे में संघ अगर सबका होता है तो सबका अधिकार है, सबको बताने का अधिकार है, सबको पूछने का। गलती है तो ठीक कर देंगे, कोई नहीं जानता है तो बता देंगे, पर भगा नहीं सकते क्योंकि उसका अधिकार है। खूब तो यहाँ चिल्ला के बोलते हैं, जो समण में पैदा हुआ है, चाहे वो माँ के पेट में है, चाहे बूढ़ा है, चाहे मरने वाला है, चाहे मरीज है, जो समण में पैदा हुआ है वो समण संघ का हिस्सा है। इनएक्टिव है भले ही, वो अलग बात है कि एक्टिव नहीं हुआ है, पर समण संघी है, उसका राइट है समण संघ में बातचीत करने का, उसको सवाल जवाब करने का, इसलिए उसको आप डिनाई नहीं कर सकते। भारत का संविधान अपने हर एक नागरिक को बोलने की आज़ादी देता है, आप उसे भी ऊंचे हो क्या जो संगठन लगाते हो और संगठन के अंदर ऐसा कह देते हो? तो ये बीमारियां हैं, ये बीमारियां इसलिए हैं कि व्यक्ति जब काम शुरू करता है एक या दो चार व्यक्ति इकट्ठे काम शुरू करते हैं तो वो money मन में अपने आप को उसका मालिक बना लेते हैं। बातें तो वो करते हैं समाज की, समाजवाद की, समता की, और सबका सबका है, पर जैसे ही आप मुंह खोलोगे वैसे ही आपको पता चल जाएगा सबका नहीं है भाई, इन्हीं का है। जैसे ही आप कोई अधिकार की बात करोगे आपको तुरंत पता चल जाएगा सबका नहीं है भाई, इन्हीं का है, ये तो प्राइवेट लिमिटेड है। इसको समझना चाहिए। जब तक आप इसको समझेंगे नहीं और जब तक इस पर सवाल नहीं करेंगे, सवाल नहीं करेंगे, बोलेंगे नहीं, कहेंगे नहीं, तब तक बात नहीं बनेगी। इसलिए समण संघ में ये कहा जाता है बार बार, आलोचनाओं का पहले स्वागत है। आप आलोचना करो, समालोचना करो, कितनी कड़वी करो, हमें अच्छी लगती हैं, अच्छी इसलिए लगती हैं हम और शुद्ध हो जाते हैं, हमारी और गंदगी निकल जाती है। हम आलोचनाओं से नहीं भागते, हम किसी को नहीं कहते कि भाई गेट आउट यहाँ से, कोई खुद ही जाना चाहे तो अलग बात है, पर अभद्रता करेगा, अभद्रता करेगा, किसी महिला को, किसी संगी को उल्टा सीधा बोलेगा, किसी की बेइज्जती करेगा, तो ये संघ के नियम के खिलाफ है। आप किसी की मानहानि नहीं कर सकते, आप किसी का हनन नहीं कर सकते, आप किसी का चरित्र हनन नहीं कर सकते, आप किसी दूसरे को रोक नहीं सकते। अगर आप ऐसे करोगे तो लिमिट क्रॉस करोगे, फिर आपको मजबूरन यहाँ से वो थोड़े समय के लिए म्यूट कर देगा या थोड़े समय के लिए रिमूव कर देगा अगर आप नहीं मानते हो, क्योंकि आपको सामाजिक दायरे में, सदाचार के दायरे में और संघ के नियमों के दायरे में अपनी बात रखनी है। बात रखने का अधिकार है, बात के साथ बदतमीजी करने का अधिकार नहीं है। तो इसीलिए समण संघ बार बार कहता है आओ आके बात करते हैं, आओ आके बात करते हैं, पर मजेदार बात है कोई बात करने आता ही नहीं है। ये सबसे बड़ी बात है। इसको ये समझ में नहीं आता कि क्या समझें, इसको कामयाबी समझें या इसको फेलियर समझें। बात करने नहीं आता। अलग अलग सारे संगठन हैं, सबको बोलते हैं, खुद जाने के लिए फोन करते हैं, अरे भाई तुम्हारे पास आके बात करना चाहते हैं, टाल देते हैं, कहते हैं सात तारीख को मैं बाहर हूँ, नौ को फलाना हूँ, दस को, जो तारीख आप बताओगे उसी पे कुछ काम बता देगा। जैसे कितना बड़ा बिजनेसमैन है, पूछो मत कि इसके पीछे कितने फोन लगे हुए हैं, और हमें पता है क्या औकात है क्या नहीं है, पर चलता है, कोई बात नहीं, आदमी मुगालते में जीता है, तो देर लगेगी, सवेर लगेगी, पर बात बनेगी, क्योंकि संघ कभी फेल नहीं हुए, संघ कभी खाली हाथ नहीं हुए। ग्यारह फरवरी दिल्ली के अंदर समण संत समागम है। हम बातचीत कर रहे हैं, हमारे एक संगी हैं करण दास जी, उन्होंने चार पांच रविदास जो गुरु हैं उन संतों के नाम नाम भेजे। दो तीनों से हमने बात की, वो कह रहे जी चलना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी, चलेंगे, बात करेंगे, जितने आने चाहे आए। भिक्खुओं से बात चल रही है, अभी भिक्खुओं से बात चल रही है, और भी जो संत हैं उनसे बात चल रही है। हर संगी बात करने के लिए पूरी तरह से आज़ाद है, वो कर सकता है, उसे करना चाहिए। हर संगी को जोर लगाना चाहिए अपने रिश्तेदारों को लाने के लिए। हर संगी को ये मानकर कि संघ उसका है, संघ उसकी प्रॉपर्टी है, संघ पुराना है, संघ पुरातन है, संघ उसके बाप दादाओं का है, संघ को बढ़ाने के लिए दिन रात काम करना है, तो उन लोगों को यहाँ तक लेके आना चाहिए। क्यों लेके आना चाहिए?
हम कोई रैली नहीं करते, हम कोई प्रदर्शन नहीं करते, हम कोई धरना नहीं करते, हम कोई गवर्नमेंट से डिमांड नहीं करते, हम गवर्नमेंट से कोई शिकायत भी नहीं करते, हम किसी कुछ नहीं कहते। हमको ये पता है कि अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो हर चीज़ हमें खुद मिल जाएगी। हमको ये पता है कि जो लोग इकट्ठे रहते हैं वो धरना प्रदर्शन नहीं करते। हमको ये पता है कि जो लोग पहले संगठित हो चुके हैं वो मौज में हैं। हमको ये पता है कि हम भी बहुत पहले संघ में थे तो हम ही सब चीज़ के मालिक थे। तो इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि इकट्ठे होंगे तो कुछ मिल जाएगा। तो इकट्ठे होने के लिए हमको जोश बढ़ाने के लिए एक दूसरे की शक्ल देखनी होती है। हम एक दूसरे के खुशी भरे चेहरे देखने होते हैं। हमें अपना जो पूरा परिवार है उसे देख के एक भरोसा करना होता है। तो हम जब इकट्ठे होते हैं तो हम अपने भरोसे को मजबूत करने के लिए और बढ़ाने के लिए इकट्ठे होते हैं। अगर चार दिन पोर्टल बंद हो जाए और चार दिन हम ना मिलें तो भरोसा टूट जाता है, तो मन टूट जाता है कि अरे हमारे लोग बिखरे हुए हैं। पर हम यहाँ आके इकट्ठे होते हैं, बातचीत करते हैं, तो हिम्मत बंधी रहती है एक दूसरे की कि हम हैं। बहुत सारे लोग तोड़ने आते हैं, बहुत सारे लोग हमारी हिम्मत को चैलेंज करने आते हैं, पर हम डरते नहीं। तो जब हम तालकटोरा स्टेडियम में ग्यारह फरवरी के इकट्ठे होंगे, अच्छे अच्छे कपड़े पहन के, धुले धुलाए कपड़े पहन के, बढ़िया बाल वाल काट के, टाई वाई लगा के, सूट वूट लगा के, कोट पैंट पहन के, कुछ जो भी जिसका संसाधन है, बस से कार से जैसे भी आएंगे, वहाँ खाने का इंतजाम रहेगा। तो हम वहाँ भाषण सुनने नहीं आएंगे, ना वहाँ भाषण देने आएंगे। क्या भाषण सुनना, क्या देना, आज के समय इतनी टेक्नोलॉजी, आप वीडियो बनाओ, पचास हज़ार आदमी देख लेते हैं। पचास हज़ार आदमी की मीटिंग कहाँ मिलेगी आपको? जब आपको एक क्लिक पर पचास हज़ार लोगों तक अपनी बात पहुँचा देते हो तो क्या रखा है भाषणों में। पर जूम मीटिंग पे मिलना या किसी को वीडियो में देना या किसी को पोस्ट पे भेजना, उसमें मज़ा नहीं आता। मज़ा जब आता है जब हम अपने बहन भाई को अपनी आंखों के सामने हंसते हुए बोलते हुए देखते हैं, अपने बच्चों को हंसते हुए बोलते देखते हैं, उनके दुख, उनकी परेशानी, उनकी खुशी को आपस में देखते हैं और बातचीत करते हैं और फोटो खिंचवाते हैं और सेल्फी खिंचवाते हैं, तो एक ऊर्जा मिलती है। वो ऊर्जा फेविकॉल का काम करती है, जो हमारे लिए बॉन्ड होती है, जो हमें आपस में जोड़ती है। ये हमने कई बार महसूस करी है। हर मीटिंग में हम जब भी जाते हैं ये ऊर्जा हमें मिलती है। कई बार ये कम हो जाती है, कई बार ज़्यादा हो जाती है। कम हो जाती है जब विरोध ज़्यादा आता है, बढ़ जाती है जब विरोध कम हो जाता है। विरोध तो रहेगा, विरोध तो हमेशा रहता है, इसमें कोई शक नहीं है, चाहे वो बुद्ध के साथ हो, चाहे डॉक्टर Ambedkar के साथ हो, चाहे वो किसी के साथ भी हो, हमेशा विरोध तो रहेगा। क्योंकि अगर विरोध नहीं रहेगा तो फिर समस्या कहाँ है? तो विरोध से नहीं डरना है, पर विरोध के साथ में मेहनत बढ़ा देनी है, ताकत बढ़ा देनी है। और जितने भी लोग हैं उनको 11 फरवरी तक दिल्ली लाने के लिए रजिस्ट्रेशन कराना है, खुद के खर्चे का। तीन सौ पचास रुपये फुल डे, तीन टाइम का खाना, चाय, नाश्ता, रहना, वहाँ पे फोटोग्राफी, वहाँ पर बिछाना, tent went, light, security, stadium का खर्चा, ये खर्चा वो खर्चा मिला के एक आदमी का तीन सौ पचास रुपये खर्चा हाउस ने तय किया है। जो यंग है, नौजवान है, उनका एक सौ पचहत्तर रुपये और जो दस साल से छोटे बच्चे हैं उनका पच्चीस रुपये। आप कितनी जल्दी अपना खर्चा जमा कराते हैं उससे पता चलता है कि आप संघ के जिम्मेदारी उठाने के लिए कितनी तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। आप खुशी से आएँ या हंस के आएँ, आप अभी आएँ या बाद में आएँ, अभी जुड़ें या बाद में जुड़ें, इधर जुड़ें या किसी संगठन में जुड़ें, किसी और जगह जुड़ें, जुड़ना तो पड़ेगा ही आपको और सबको इकट्ठे आना पड़ेगा। इसके अलावा रास्ता है नहीं। अगर किसी के पास इसके अलावा रास्ता हो तो संघ में बार बार कहा जाता है, आइए आके बताइए कि संघ से बेहतर कोई रास्ता है, तो संघ उसको अडॉप्ट कर लेगा। और कोई ये कहे कि जी संघ के से बेहतर रास्ता है और संघ अडॉप्ट नहीं करता है, तो यहाँ सबको आज़ादी है, सारे के सारा संघ वहाँ उठ के जा सकता है। यहाँ इसका कोई ईगो अहम है नहीं, यहाँ कोई इसका रजिस्ट्रेशन वजिस्ट्रेशन नहीं है, यहाँ कोई पैसा वैसा इकट्ठा करते नहीं। इसलिए आप अच्छा मनन करें, संघ के नियम को पढ़ें, संघ को जानें, संघ को देखें, और जो लोग संघ के बारे में आपसे बुराई करते हैं उस बुराई को छोड़कर एक बार संघ जो श्रमण ग्रंथ है वो पढ़ें और यहाँ आके अपने सवाल जवाब करें। और यहाँ ना कर सकते हो तो फ़ोन पे करें, और फ़ोन पे नहीं कर सकते हो तो संगति में करें, नहीं तो पोस्ट छोड़ दें। आपके हर सवाल का जवाब संघ कहीं ना कहीं देगा आपको। इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। जो लोग जुड़े हैं वो जीते हैं, जो लोग नहीं जुड़े हैं वो मर गए, वो ख़त्म हो गए, उनकी नस्लें ख़त्म हो गई, चाहे वो जंगल है, चाहे जानवर है, चाहे पेड़ है या पौधे हैं, जो लोग इकट्ठे नहीं रहे वो ख़त्म हो गए। इसलिए जुड़ना बचने की गारंटी है और हमारे बचने की गारंटी हमारे बच्चों के बचने की गारंटी है। ये बात अगर समझ में आती है तो मुंह खोलना सीखिए, सवाल करना सीखिए, चंदा बंद कीजिए, लोगों से कहिए कि रैली ये जो तामझाम चल चल रहा है, ये अलग-अलग जो आप अपने आप अस्तित्व को बचा रहे हैं, इससे नहीं बचने वाले हम। हम तब बचेंगे जब संघ का अस्तित्व बचेगा। व्यक्ति के अस्तित्व बचने से हम नहीं बच रहे हैं। संघ का अस्तित्व आएगा, संघ का अस्तित्व बचेगा तो हम बचेंगे। यही प्रकृति में होता है कि जो लोग इकट्ठे रहते हैं वही बचते हैं। हजार बार बता रहे हैं, लाख बार बताएंगे, करोड़ बार बताएंगे, बार बार कहेंगे, क्योंकि हमें खुद को भी बचना है। और जब तक हम जुड़ेंगे नहीं, जब तक हम बचेंगे नहीं, और जिद्द जुड़ने की है, जुड़ेंगे और जीतेंगे। मेरी किसी बात से अगर कोई किसी को हत हुआ हो या किसी को हानि हुई हो तो मैं संघ से और उससे माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। और 11 फरवरी की तैयारी जोर शोर से करें। संघं नमामि।